EPS पेंशनर्स के लिए अर्जेंट खबर। सरकार का पेंशनर्स को शानदार सौगात। अगर आपकी उम्र अट्ठावन साल से अधिक है तो आपको EPS pension बढ़ोतरी का फायदा मिलेगा। सरकार का कैबिनेट की बैठक में बड़ा ऐलान, अब मिनिमम pension बढ़ोतरी के साथ हायर pension का लाभ मिलेगा। देखिए रिपोर्ट।
और केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में बड़ा फैसला लिया गया है। सरकारी कर्मचारियों के pension सिस्टम की समीक्षा होगी।
EPFO के सब्सक्राइबर के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, बजट से पहले सरकार का तोहफा, सात करोड़ लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि अब पीएफ पर मिलेगा आपको इतना ब्याज, सरकार ने किया नया फैसला। तो अब आपको पीएफ पर ब्याज कितना मिलेगा और आपकी EPS pension की राशि में कितनी बढ़ोतरी होगी, सरकार और EPFO ने बहुत बड़ा आपके लिए ऐलान किया है कि जो EPS pension धारक है और EPFO के जो सब्सक्राइबर है, पीएफ खातेदारक है, उनके ब्याज को लेकर यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट हुआ है जारी। और साथ में आपका महंगाई भत्ते में तीन फीसदी की बढ़ोतरी संभावित जुलाई के वेतन से मिलेगा आपको लाभ। यानी कि आपका महंगाई भत्ता है जो पचास फीसदी होने के बाद अब जो दूसरा छमाही का आपका भत्ता है जो मिलेगा वो कितना यानी कि बढ़ेगा। आपके महंगाई भत्ते में तीन फीसदी की बढ़ोतरी को लेकर जानकारी बताई जा रही है कि तीन फीसदी का आपका महंगाई भत्ता बढ़ सकता है। अगली साथ में अपडेट आ रही है पुरानी pension ओपीएस को लेकर, क्या आपकी ओपीएस पर से बहाल होगी? तो ओपीएस से यानी कि पुरानी pension पर बड़ा अपडेट आई फैसले की घड़ी, आखिरी निर्णय से पहले वित्त मंत्रालय करेगा जेसीएम संघ बैठक। यानी कि वित्त मंत्रालय की बैठक होने जा रही है जेसीएम के साथ में और पुरानी pension को लेकर बहुत बड़ा अपडेट हो सकता है आपके लिए जारी बैठक से आखिरी निर्णय लिया जा सकता है। तो बजट आपका जो pension से यानी कि जुड़ा ये फैसला है जो बजट से यानी कि पेश होने से पहले एक बार फिर से आपको यहाँ पर बहुत बड़े गुड न्यूज मिलने की उम्मीद की जा रही है। आइए सभी खबरों को जानते हैं विस्तार से और वीडियो आप ध्यान से देखते चैनल पर पहली बार है और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देना ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं सारी जानकारी विस्तार से। तो सबसे पहले जानते हैं EPS 95 pension धारक के उनकी pension को लेकर EPFO का नया नियम जारी, pension में होगी बढ़ोतरी, गुड न्यूज आपके लिए जारी हो चुकी है। तो फाइनली अब आपको pension है जो आपको मिलती है एक हजार रुपए की, वो pension अब कितनी मिलेगी और सुप्रीम कोर्ट और EPFO व सरकार का आपकी EPS pension को लेकर आखिरी क्या निर्णय हुआ, बड़ी बैठक के बाद निर्णय बताया जा रहा है जो सभी pension धारक उनको जाना बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ पर आपकी pension से जुड़ा भी बहुत बड़ा अपडेट मिला है। तो इस साल फरवरी में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने वित्त वर्ष दो हजार तेईस चौबीस के लिए ब्याज दर आठ पॉइंट पच्चीस फीसदी का ऐलान किया था, जैसे कि अब फाइनेंशियल मिनिस्ट्री की तरफ से मंजूरी दे दी गई है, यानी कि आपके इस ब्याज दर को मंजूरी दी गई है। तो बजट से पहले करीब सात करोड़ EPFO मेंबर है उनके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गुरुवार को बड़ा ऐलान करते हुए बहुत बड़ा यानी कि फैसला किया कि जो EPFO का डिपॉजिट के लिए ब्याज बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है। पीएफ की जो ब्याज दर थी जो पहले आपको पता था कि उससे बढ़ा करके अब आठ पॉइंट पच्चीस फीसदी कर दिया, जिसका ऐलान हो गया और उसे मंजूरी भी दे दी गई है। EPFO ने पिछले वर्ष की यानी कि आठ पॉइंट पंद्रह परसेंट की दर से दो हजार तेईस चौबीस के लिए ब्याज दर बढ़ा करके आठ पॉइंट पच्चीस परसेंट भी कर दी, यानी कि जो EPFO ने अपनी ब्याज दर यहाँ पर बढ़ा दी गई है और आठ पॉइंट पच्चीस परसेंट को मंजूरी दी है। EPFO ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जानकारी देते हुए कहा कि EPFO के जो सब्सक्राइबर है उनके लिए वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस के लिए जो यानी कि नया ब्याज दर है जो कि आठ पॉइंट पच्चीस परसेंट की, जिससे की मंजूरी दे दी गई है। सरकार के द्वारा मई 2024 में नोटिफिकेशन जारी किया था। अब सिर्फ कर्मचारियों को पीएफ पर ब्याज अकाउंट में क्रेडिट होने का इंतजार, तो इसको लेकर भी बजट के अंदर तोहफा आपको दिया जा सकता है जल्द। इसको लेकर भी ऐलान होने की उम्मीद की जा रही है कि आपका ब्याज का पैसा वो भी जल्द क्रेडिट होने वाला है। तो फरवरी में ब्याज बढ़ाने का ऐलान भी हुआ था EPFO के स्तर से निर्णय लेने वाले निकाय यानी कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी यानी कि सीबीटी के द्वारा, जो कि फरवरी में वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए जो आपका ब्याज दर को लेकर ऐलान हुआ था, उसके अंदर यहाँ पर आपको जानकारी के लिए बता दें कि पीएफ के ब्याज को आठ पॉइंट पंद्रह प्रतिशत था पहले, उसे सालाना बढ़ा करके आठ पॉइंट पच्चीस परसेंट करने को फैसला यानी कि सरकार ने लिया है। और सीबीटी ने फैसले के बाद तेईस चौबीस के लिए EPF जो आपका जमा पर ब्याज दर देने को सहमति के लिए वित्त मंत्रालय को भेजा प्रस्ताव था, अब इसे मंजूरी भी दी जा चुकी है। वैसे में मंजूरी मिल चुकी है इस प्रस्ताव को। अगर बात करें पिछले साल की तो 28 मार्च को EPFO ने जो कि भविष्य निधि के लिए जो आठ पॉइंट पंद्रह प्रतिशत का ब्याज दर देने की घोषणा की थी, वही EPFO ने वर्ष 2022 के लिए आठ पॉइंट दस परसेंट का था ब्याज दर और अब की बार यानी कि आठ पॉइंट पच्चीस परसेंट का सीधे आपको ब्याज दर मिलेगा। तो गौरतलब है कि ब्याज दर आपका प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारी काम करने वाले उनके लिए पीएफ अकाउंट के तहत ब्याज दर का भी हर साल यानी कि ऐलान सरकार करती है। तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के तहत करीब सात करोड़ कर्मचारी जो रजिस्टर है उनको इसका तो बहुत बड़ा तोहफा मिलेगा। EPFO के ब्याज तय करने के बाद वित्त मंत्रालय अंतिम फैसला लेता है, तो अंतिम फैसले के बाद यानी कि आपके खाते में यानी कि आपका ये पीएफ का ब्याज है वो भुगतान किया जाएगा। तो महंगाई भत्ते में आपकी तीन फीसदी की बढ़ोतरी बताई जा रही है। संभावित जुलाई के वेतन के साथ मिलेगा आपको इसका लाभ, यानी कि जुलाई का जो वेतन होगा उसके साथ इसका आपको लाभ मिलेगा। तो केंद्रीय कर्मचारी है, जो राज्य कर्मचारी है उनके साथ ही जो पेंशनधारक है वो भी महंगाई भत्ते को लेकर इंतजार में थे, उनके भी जल्द बहुत बड़ा उन्हें गुड न्यूज देखने को मिलेगा। इसमें आपको बता दें कि महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की जा सकती है। यह लाभ जुलाई से आपको यानी कि आपको मिलेगा, यानी कि जुलाई माह में आपको मिलना शुरू हो जाएगा। तो महंगाई भत्ता डीए में तीन फीसदी की बढ़ोतरी संभावित बताई जा रही है, तो इसका लाभ एक करोड़ से अधिक केंद्रीय कर्मचारी और राज्य कर्मचारी पेंशन से उनको मिलेगा। इस बढ़ोतरी का लाभ जुलाई महीने के वेतन से आपको साथ में मिलेगा। यानी कि इस आधार पर आपका जो महंगाई भत्ता है ए आई सी पी I index के आंकड़ों के अनुसार तय किया जाता है। जुलाई महीने में जो आपका डी ए में तिरपन पॉइंट यानी कि बाईस फीसदी होगा, चूंकि न्यूनतम पूर्णांक ही दे होता है। इस तरह से जुलाई महीने में तिरपन फीसदी डी ए की संभावना है, तो अभी पचास फीसदी डी ए मिल रहा है। ऐसे में जुलाई से तीन फीसदी डी ए में आपकी बढ़ोतरी संभावित बताई जा रही है। साथ ही हरीश शंकर तिवारी का कहना है कि जून महीने में जो आपका सूचकांक होगा जारी, उससे सात या इससे अधिक अंक की कमी होती है तो फिर दो फीसदी डीए ही में बढ़ोतरी आपकी होगी, यानी कि इसी तरह पच्चीस अंकों की वृद्धि होती है तो चार फीसदी आपका डीए बढ़ सकता है, लेकिन एक महीने में सूचकांक में इतना अंतर आमतौर पर नहीं आता है, तो ऐसे में डीए में तीन फीसदी की बढ़ोतरी संभव बताई जा रही है। बात करें आपकी ओपीएस को लेकर अगला अपडेट आ रहा है, तो ओपीएस में यहाँ पर क्या आपको बड़ी खुशखबरी देखने को मिलेगी। तो पुरानी पेंशन पर बड़ा अपडेट आई सामने, बड़ी खबर।
आप सभी के लिए बहुत बड़ी यानी कि pension की बढ़ोतरी को लेकर के या फिर ओपीएस को लेकर अपडेट मिली है तो पहले वित्त मंत्री करेगा यानी कि वित्त मंत्रालय आपकी pension को लेकर जेसीएम के साथ बैठक वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा इसको लेकर बहुत बड़ा फैसला मिला है कि आप सभी की जो ओपीएस को लेकर मांगी उसको लेकर वित्त मंत्री पहले बैठक करेगी जेसीएम के संग। तो ओपीएस पर केंद्र सरकार कोई अंतिम निर्णय ले, इससे पहले कर्मचारियों के साथ बैठक की जाएगी। यह बैठक 15 जुलाई को नॉर्थ ब्लॉक में होगी। इस बैठक में जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा गठित की गई कमेटी के सदस्य मौजूद रहेंगे। कर्मचारी की तरफ़ से स्टाफ साइड नेशनल काउंसिल जेसीएम के भी सचिव शिव गोपाल मिश्रा भी एवं दूसरे कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधि बैठक में शिरकत करेंगे। और वैसे में देश में पुरानी pension की बहाली की मांग तो काफ़ी लंबे समय से पेंशनर्स के द्वारा की जा रही है तो ऐसा माना जा रहा है कि ओपीएस को लेकर अब वित्त मंत्रालय द्वारा गठित की गई कमेटी की रिपोर्ट बजट सत्र के दौरान आ सकती है। सूत्रों का यह भी कहना है कि जो आपकी pension को रिव्यू करने के लिए रिपोर्ट में ओपीएस जैसी कई बातें शामिल हो सकती हैं। केंद्र सरकार के विभिन्न कर्मचारी संगठन कमेटी की जो बातों से सहमत हैं या फिर नहीं, इसको लेकर सरकार उनसे पहले बातचीत करेगी। संभवतः ओपीएस पर केंद्र सरकार कोई अंतिम निर्णय ले, इससे पहले कर्मचारियों के साथ बैठक की जाएगी। यह बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। तो ये बैठक 15 जुलाई को होगी नॉर्थ ब्लॉक में। इस बैठक में वित्त मंत्री द्वारा गठित कमेटी के मौजूदा जो सदस्य वो भी शामिल होंगे और इसमें जो कि जेसीएम यानी कि जेसीएम के शिवगोपाल मिश्रा एवं दूसरे कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधि बैठक में शिरकत करेंगे। तो यानी कि कर्मचारी संगठनों के नेताओं के मुताबिक ओपीएस पर यह अहम बैठक होगी, इसमें आपकी pension से जुड़ा अंतिम निर्णय भी हो सकता है। तो बजट के अंदर भी आपको शानदार सौगात देखने को मिलेगी। इस बैठक के निर्णय के बाद क्या आपकी ओपीएस, एनपीएस जो आपका मांग है उनको लेकर सरकार फैसला करती है। तो इस प्रकार की आज दिन भर की आपकी pension से जुड़ी अपडेट होने वाली इस प्रकार की नई ताजा अपडेट पाना चाहते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी दबा दें ताकि नई वीडियो सबसे पहले आपको देखने।